नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं ACE angiotensin converting enzyme, उसका क्या रोल है और ACE inhibitors ड्रग की कौन सी जो ड्रग्स होती हैं जो ACE Inhibitor है, means angiotensin converting enzyme inhibitors, कौन सी ड्रग्स हैं, कैसे उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, कौन कौन सी ड्रग्स आती हैं, कैसे वो काम करता है, क्या उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, वो सारा हम आज डिस्कस करेंगे। तो उसको ज़रूर ध्यान से देखना। तो शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। और साथ में उसको समझने से पहले एक हमें RAAS that is renin angiotensin aldosterone system, उसको भी समझना बहुत ज़रूरी है। उसको समझे बिना हमें जो है ACE inhibitors वगैरह कुछ नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो उसको भी आज हम यहीं डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं। ACE Inhibitor जो कि होती है हमारी कार्डियोवास्कुलर डिजीज़, ठीक है। कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ जो होती है, it means हमने पहले भी डिस्कस किया था, cardio means heart, vascular means blood vessels, ठीक है। तो उसको जो ट्रीट करती है that is cardiovascular drugs, जिसके अंदर हमारी ACE inhibitors भी आती हैं। इससे पहले हमने कैल्शियम चैनल ब्लॉकर को डिस्कस किया था हमने अपनी लास्ट वीडियो में। तो आप कहोगे कि फिर कैल्शियम चैनल ब्लॉकर ही हम यूज़ कर लेते, वो भी कार्डियोवास्कुलर है। तो होता क्या है कि हर अलग-अलग मैकेनिज्म होता है, तो उनके अलग-अलग कॉन्ट्राडिक्शन होते हैं, अलग-अलग साइड इफेक्ट होते हैं। तो किसी के लिए कोई सूटेबल होती है, किसी के लिए कोई ड्रग सूटेबल होती है, according to body to body vary करता है। ओके, तो ये जो ड्रग है एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग है और वैसोडाइलेटर मीन्स हाइपरटेंशन को रिड्यूस करती है और हमारी ब्लड वेसल्स को डायलेट करती है। कौन सी? ACE Inhibitor जो ड्रग्स होती हैं। उसके अलावा treat high blood pressure, heart failure में भी ये हमारी ड्रग्स काम आती हैं। और इसके अलावा prevent kidney disease in certain patients, किसी किसी पेशेंट्स के लिए ये किडनी डिजीज़ के लिए भी यूज़फुल होती है। ओके, तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हम देखते हैं। डायलेट द ब्लड वेसल्स, ये क्या करती हैं? डायलेट करती हैं ब्लड वेसल्स को और लोअर करती हैं blood pressure by inhibit the action of ACE, that is angiotensin converting enzyme को इनहिबिट करके हमारा ब्लड प्रेशर लो करती है। उसको पूरा डीपली समझेंगे। और that help to regulate the BP, जिसकी वजह से हमारा बीपी जो है वो रेगुलेट होता है, ठीक है। ये एक एंजाइम होता है। Okay, ACE inhibitor prevent the conversion of angiotensin 1। अब ये जो एंजाइम था ACE, वो क्या करता है? इनहिबिटर ड्रग्स जो होती हैं, इनहिबिटर ड्रग्स तो करती हैं कि कन्वर्ट होने से बचाती हैं, मींस angiotensin 1 को angiotensin 2 से कन्वर्ट होने से बचाती हैं, और ACE क्या करता है? उनको कन्वर्ट करता है, ठीक है। angiotensin 1 जो होती है इनएक्टिव होती है और angiotensin जो होता है वो एक्टिव होता है, that is vasoconstrictor होता है।
जो कि डिस्टर्ब करता है renin angiotensin aldosterone system, that is RAAS, जो कि उसको डिस्टर्ब करता है। तो सबसे पहले हम इसी को समझते हैं, R A A S that is renin angiotensin aldosterone system, ये क्या होता है, कैसे काम करता है। तो इसको शुरू करते हैं हम। ये मेन हमारी स्ट्रक्चर डायग्राम है, इसी को हम देखते हैं पहले। ओके, तो इसमें क्या है, that is renin angiotensin system. इसमें हमारे पास क्या होता है, हमारे सबसे पहले बॉडी में अगर कभी भी ब्लड प्रेशर लो होता है, नॉर्मल फिजियोलॉजिक प्रोसेस है, या हमारी बॉडी में किसी वजह से बॉडी में फ्लूइड की वॉल्यूम कम हो जाती है या बीपी लो हो जाता है, तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले हमारी किडनी जो होती है, किडनी में एफरेंट आर्ट्रियोल्स होती हैं, इफरेंट आर्ट्रियोल्स होती हैं, ठीक है। तो एफरेंट मीन्स वो होती हैं जो हमारी बॉडी में एंटर करती हैं, इफरेंट वो होती हैं जो हमारी बॉडी से बाहर जाती हैं, मीन्स बॉडी मीन्स किडनी से, ठीक है। तो वो सेंस कर लेती हैं, वो सेंस क्या कर लेती हैं कि हमारी बॉडी के अंदर ब्लड प्रेशर कम है या फिर हमारी बॉडी में ब्लड का फ्लूइड का वॉल्यूम कम है। अगर वो दोनों में से कोई भी एक रीज़न होता है तो हमारी बॉडी के अंदर किडनी जो होती है वो एक हार्मोन रिलीज़ करती है, that is renin. Renin is the most most important, याद रखना है। वो हार्मोन को रिलीज़ करती है किडनी कि अगर इन दोनों में से कुछ भी हो जाता है, ब्लड प्रेशर लो हो जाए या ब्लड फ्लूइड का वॉल्यूम लो हो जाए, तो रेनिन प्रोड्यूस करेगा रेनिन, और वो रेनिन क्या होगा, किसके साथ एक्ट करेगा, वहीं से साथ में हमारे पास एक लीवर से हार्मोन आता है, दैट इज़ angiotensinogen. लीवर से एक हार्मोन आता है दैट इज़ angiotensinogen, और वो रेनिन जो वहाँ किडनी से रिलीज़ होता है वो उसके ऊपर जाके साथ में कंबाइन होके रेनिन प्लस दिस, ये क्या कन्वर्ट कर देंगे, दैट इज़ angiotensin 1। दोबारा रिपीट करते हैं, लीवर से एक हार्मोन आता है angiotensinogen और किडनी से एक हार्मोन आता है दैट इज़ रेनिन, ये दोनों कंबाइन होके क्या बनाएंगे, angiotensin 1, जो कि इनएक्टिव होता है या इसका ये कह सकते हैं कोई सिग्निफिकेंट फंक्शन या रोल नहीं है, दैट इज़ angiotensin 1 का। तो यहाँ तक तो ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, angiotensin 1 बनने के बाद जो कि इनएक्टिव होता है, अब हम जो बात कर रहे हैं बार बार ACE inhibitors, ACE enzyme, वो कहाँ है कहाँ नहीं है, तो वो एंजाइम होता है हमारा लंग्स के अंदर, ठीक है। वो एंजाइम होता है हमारा लंग्स के अंदर, angiotensin converting enzyme release from the lungs. अब वो एंजाइम वहाँ से सिक्रीट होगा, कहाँ से, लंग्स से, और उसके बाद वो क्या करेगा, angiotensin 1 के साथ कंबाइन होके या angiotensin 1 को इनएक्टिव जो था वहाँ से वो बना देगा उसको एक्टिव फॉर्म में angiotensin 2।
ठीक है। angiotensin 1 जो बनाया था हमने रेनिन और angiotensinogen के साथ कंबाइन होके, अब angiotensin 1 जो इनएक्टिव था या कोई रोल नहीं था उसको ACE एंजाइम कन्वर्ट करेगा, ACE एंजाइम कन्वर्ट करेगा angiotensin 2 में, जो कि मोस्ट एक्टिव फॉर्म होती है या मेन उसका काम क्या होता है वो भी हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। इसने क्या किया, 1 से 2 में बना दिया। देन आगे चलते हैं। अब ये angiotensin जो होता है 2, इसी का मेन रोल होता है कंस्ट्रक्शन में, नॉर्मल फिजियोलॉजिक प्रोसेस में इसी का मेन रोल होता है कि इसने सेंस क्या किया था कि हमारी बॉडी के अंदर ब्लड वॉल्यूम कम है, फ्लूइड वॉल्यूम कम है या ब्लड प्रेशर लो है, तो जिसकी वजह से angiotensin 2 बन चुका है। अब वो angiotensin 2 जो होगा वो क्या करेगा, कहाँ कहाँ पे जाएगा, सबसे पहले वो क्या करेगा, एक एड्रीनल ग्लैंड, एड्रीनल कॉर्टेक्स जो कि हमारी किडनी के ऊपर होता है, उसको एक्टिवेट करके वहाँ पे एक हार्मोन सिक्रीट करेगा, दैट इज़ एल्डोस्टेरोन। अब वो एल्डोस्टेरोन जब वो प्रोड्यूस करेगा तो एल्डोस्टेरोन का क्या फंक्शन होगा, एल्डोस्टेरोन का फंक्शन होगा वो किडनी को मीन्स उसको बताएगा कि सोडियम और वाटर को रीअब्जॉर्ब करना शुरू कर दो, सोडियम और वाटर को रीअब्जॉर्ब शुरू कर, करना शुरू कर दो, रिटेंशन करना कर दो, क्योंकि हमारी बॉडी में फ्लूइड का वॉल्यूम कम है, बीपी कम है, इसीलिए नेचुरली हमारी बॉडी में देखो ऐसे मैकेनिज्म काम करता है कि वो समझ आ रहा है बॉडी कि उसके अंदर वाटर और सोडियम अगर बाहर निकलेगा किडनी के थ्रू यूरिन में, तो उसके फ्लूइड वॉल्यूम बीपी में और ज़्यादा कमी आएगी, तो उसको प्रिवेंट करने के लिए ये सारा प्रोसेस होता है। तो angiotensin का एक काम तो हो गया एल्डोस्टेरोन को रिलीज़ करवाना एड्रीनल कॉर्टेक्स से, एड्रीनल ग्लैंड से जो किडनी के ऊपर होता है। दूसरा रोल क्या होता है, angiotensin खुद एक वैसो कंस्ट्रिक्टर होता है। angiotensin खुद एक वैसो कंस्ट्रिक्टर होता है, मीन्स हमारी जो ब्लड वेसल्स होती हैं उसको रिड्यूस कर देता है ताकि हमारा ब्लड का प्रेशर वो हाई हो जाए लो की बजाय, क्योंकि बॉडी में लो था उसको यही सिग्नल मिला तो वो उसको हाई, जो ब्लड वेसल्स का जो डायलेशन था वो ज़्यादा था तो उसको वो कंस्ट्रिक्ट कर देगा, कंस्ट्रिक्ट कर देगा, तो जिसकी वजह से ब्लड का प्रेशर लो हो जाए, हाई हो जाए, ठीक है। ये दूसरा उसका फंक्शन हो गया angiotensin 2 का। तीसरा फंक्शन क्या होता है, वो पोस्ट पिट्यूटरी ग्लैंड जो होती है हमारी एक ब्रेन में पिट्यूटरी ग्लैंड, उसका पोस्टीरियर पार्ट जो होता है उसको एक्टिवेट करता है angiotensin 2। पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड जो कि ब्रेन में होता है उसको एक्टिवेट करता है और वहाँ से एक हार्मोन रिलीज करवाता है, दैट इज़ ADH।
एंटी डायूरेटिक हार्मोन, आपने सुना होगा ये हार्मोन, एंटी डायूरेटिक हार्मोन जो कि पोस्ट पिट्यूटरी ग्लैंड जो है प्रोड्यूस करती है। अब वो एंटी डायूरेटिक हार्मोन क्या करता है, वो भी सेम वाटर की रीएब्जॉर्प्शन को, एडीएच जो हार्मोन होगा वाटर की रीएब्जॉर्प्शन जो होगी उसको बढ़ा देगा। अब वाटर की रीएब्जॉर्प्शन का बढ़ाने का मतलब क्या हो जाएगा, बॉडी के किडनी के थ्रू वाटर बाहर कम निकलेगा, मींस बॉडी के अंदर वो रीअब्जॉर्ब हो रहा है, ब्लड फ्लूइड का वॉल्यूम बढ़ेगा, इट मींस बीपी राइज कर रहा है, ठीक है। ये हमारा होता है प्रिवेंशन मैकेनिज्म है। जब हमारी बॉडी के अंदर फ्लूइड वॉल्यूम कम है या बीपी कम है तो उसका प्रिवेंशन मैकेनिज्म है उसको प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। अगर हम अब इसी को ही प्रिवेंट कर दें, अगर मैं इस ACE inhibitors को ही प्रिवेंट कर दूं, अगर मैं इस ACE inhibitors को ही प्रिवेंट कर दूंगा, इस एंजाइम को ही रोक देंगे, तो हमारा ना तो angiotensin वन से angiotensin 2 बनेगा, ना ही इतने सारे जो फंक्शन थे angiotensin 2 के वो यूज़ हो पाएंगे, मीन्स वो एक्शन नहीं होंगे। It means blood vessel dilate रहेगी, एल्डोस्टेरोन नहीं प्रोड्यूस होगा, और ये जो हमारी थी वैसो कंस्ट्रिक्शन वो भी नहीं होगी, ठीक है। ये तीनों रोल रुक जाएंगे तो बीपी हमारा लो हो जाएगा राइज होने की बजाय, ठीक है। दूसरा एक चीज़ हम इसी में डिस्कस करते हैं, हमने रिटर्न में नहीं लिखा है कि अगर हम इस रेनिन रोक दें प्रोड्यूस होने से, अगर हम इस रेनिन को ही प्रोड्यूस होने से रोक दें, एक ही ड्रग है एलिस्कैरिन, दैट इज़ एलिस्कैरिन करके एक ड्रग आती है, हमने Classification में लिखा हुआ है। एलिस्कैरिन एक ड्रग आती है, सिंगल ड्रग है जो कि रेनिन को इनहिबिट कर देती है, तो भी ये सारा प्रोसेस रुक जाता है, ठीक है। तो भी ये सारा प्रोसेस रुक जाएगा एलिस्कैरिन, वो आपको यहीं से समझ आएगा सारा राज से। और तीसरा एक ड्रग तो हमने एलिस्कैरिन हो गया, ये रेनिन के डायरेक्ट इनहिबिट कर देगी यहाँ पे, तो ये सारा प्रोसेस रुकेगा। दूसरा हमने ACE inhibitors रीड कर लिया कि ACE Aceinhibitor enzyme को यहीं पे रोक देंगे तो भी हमारा प्रोसेस रुक जाएगा। तीसरा एक आती है AT receptor blockers, means angiotensin receptor blocker जो होती हैं, इट मीन्स वो angiotensin जो होता है उसके रिसेप्टर को ब्लॉक कर देता है। तो जो यहाँ पे एक रिसेप्टर्स आएंगे ACE जो angiotensin को कन्वर्ट कर रहे हैं उसको भी अगर हम ब्लॉक कर देंगे तो भी हमारी ये सारा प्रोसेस रुक जाएगा, ठीक है। तो इसको हम एक बारी दोबारा रीड कर लेते हैं फटाफट समरी इसकी कि सबसे पहले क्या होता है, हमारा अगर ब्लड प्रेशर लो है या फ्लूइड वॉल्यूम कम है तो जिसकी वजह से हमारा किडनी सेंस करेगा और हार्मोन रिलीज़ करेगा रेनिन, और वहाँ से एक लीवर से एंजाइम आता है angiotensinogen, जो कि इन दोनों को कॉम्बिनेशन करके angiotensin वन बनाएगा, जो कि एक नॉन फंक्शनल है या जिसका कोई रोल नहीं है, इनएक्टिव फॉर्म में है। उसके बाद वो angiotensin वन जो बन गया है, उसके बाद वहाँ लंग्स से हमारे एक हार्मोन रिलीज होता है ACE, मेन इंजाइम जिसके हम ऊपर वीडियो बना रहे हैं, वो इंजाइम रिलीज होगा लंग्स से और वो angiotensin 1 के ऊपर जाके एक्ट करके angiotensin 2 बनाएगा जो कि एक्टिव फॉर्म होगा। और उसका मेन रोल क्या क्या होता है, उसका मेन रोल होता है वैसो कंस्ट्रिक्शन, और दूसरा वैसो कंस्ट्रिक्शन मतलब बीपी को राइज करेगा। दूसरा इसमें होता है एल्डोस्टेरोन हार्मोन प्रोड्यूस करवाता है किसके through, that is adrenal cortex के थ्रू, जिसको वो एक्टिवेट करता है और जिसकी वजह से सोडियम और वाटर की रीअब्जॉर्प्शन बढ़ जाती है, फ्लूइड वॉल्यूम बढ़ता है और बीपी राइज होता है। और तीसरा रोल इसका मेन होता है कि पोस्ट पिट्यूटरी ग्लैंड जो होता है वहाँ पे भी ये एक्टिवेट करके, क्योंकि इसके रिसेप्टर वहाँ पे भी होते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड में, और वो पिट्यूटरी ग्लैंड जो होता है एक हार्मोन रिलीज करता है that is anti diuretic hormone, जो कि क्या करता है वाटर की रीअब्जॉर्प्शन को वो, वो भी बढ़ा देगा, मीन्स वो यूरिन को पास आउट कम होने देगा, तो जिसकी वजह से बीपी को जो हमारा राइज करता है। अब यही हम अगर रोक देंगे प्रोसेस तो यहीं पे रोक देते हैं ACE inhibitors को ड्रग देके, जिसकी वजह से ये सारी प्रोसेस रुक जाती है। ठीक है, ये हमारा RAAS सिस्टम था जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देख लेते हैं कि मैकेनिज्म, अब आपको समझ आ जाएगा। ACE Inhibitor जो होती हैं प्रिवेंट करती हैं कन्वर्जन ऑफ angiotensin 1 से angiotensin 2 को, जो कि इन-, इनएक्टिव थी वो एक्टिव होती है angiotensin 2, तो उसको रोक देती है, तो जिसकी वजह से renin angiotensin system disturb हो जाता है और जिसकी वजह से हमारा बीपी जो है लो हो जाता है। और इसके अलावा ACE Inhibitor एक काम और करता है, ब्रेक डाउन किसकी, ब्रैडीकाइनिन की ब्रेक डाउन को इनहिबिट करता है, जो कि ब्रैडीकाइनिन होता क्या है, वैसोडाइलेटर होता है। It means जैसे जो वैसोडाइलेशन कर रहा है that is bradykinin, अगर उसको हम ज़्यादा से ज़्यादा बनाएंगे तो हमारे वैसोडाइलेशन होगी और बीपी हमारा फॉल होगा। ठीक है, तो उसकी ब्रेक डाउन जो होती है उसको रोक देता है, किसकी, ब्रैडीकाइनिन की, जो कि वैसोडाइलेटर है, और उसकी अमाउंट को ही बढ़ा देता है, increase the amount of bradykinin. ठीक है, जिसकी वजह से वैसोडाइलेशन होती है और बीपी जो है हमारा फॉल होता है। बट इसमें एक मेन साइड इफेक्ट है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट है dry cough. Dry cough is the main side effect, क्योंकि इसमें साथ साथ में काम करता है constriction of smooth muscle of bronchi. हमारे जो ब्रोंकस होता है, हमारा जो ट्रैकिया लंग्स में ब्रोंकाई होता है, उसके जो स्मूथ मसल होता है उसको कंस्ट्रिक्ट कर देती है ये, दैट इज ACE inhibitors, जिसकी वजह से साइड इफेक्ट आता है मेन ड्राई कफ। और इसीलिए इन पेशेंट्स को हम ड्राई कफ वालों को ऑलरेडी जिसको है नहीं देते हैं। ठीक है, ओके, तो ये हमारा RAAS हो गया, इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन हो गया। अब फंक्शन ऑफ angiotensin 2 इसको पढ़ लेना आप कि कंस्ट्रिक्शन करती है ब्लड वेसल्स को, reabsorption of water by the kidney, और एल्डोस्टेरोन हार्मोन को रिलीज करती है by acting of adrenal cortex, जिसकी वजह से हमारा reabsorption of water and sodium होता है, जिसकी वजह से फ्लूइड वॉल्यूम बढ़ जाता है। और इसके अलावा increase the volume of the blood by adding more water and constrict the blood vessel, increase the BP. ठीक है, नेक्स्ट है also act on the posterior pituitary gland and cause the release of antidiuretic hormone, जो कि वाटर की रीअब्जॉर्प्शन को बढ़ा देगा और blood volume sorry fluid volume आएगा यहाँ पे और इंक्रीज ब्लड प्रेशर बढ़ा देगा, ठीक है। तो हमने उस सबको रोक देना है। ओके, ड्रग जो होती हैं इसमें कौन कौन सी ड्रग्स आती हैं, इसमें मेन ड्रग्स हमारे जो एंड होती हैं प्रिल के साथ, तो इजी है। Ramipril, lisinopril, enalapril, captopril, benazepril, perindopril, quinapril, ये सारी की सारी इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं। पेरिंडोप्रिल आज के टाइम में बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही हैं, पेरिंडोप्रिल जो होती हैं वो बहुत यूज़ हो रही हैं। Ramipril is also mostly use, ये दोनों ड्रग्स, इनालाप्रिल आल्सो, कैप्टो, सारी इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं। तो ये जो सारी ड्रग्स हैं ना, प्रिल जिसके साथ हैंड में है, that is ACE inhibitor drugs हैं हमारी। ओके, इनके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं? हाइपोटेंशन मीन्स हमारा बीपी लो करती है। तो कई बार क्या होता है, पेशेंट जो होता है वो स्टैंडिंग सो रहा होता है, सपोज लाइंग पोजीशन में है, लेटा हुआ है, और वो एकदम से सडनली उठ जाता है, तो जिसकी वजह से उसका बीपी लो होता है, तो वो एकदम से चक्कर खा जाते हैं क्योंकि उसकी बॉडी को बीपी लो होया होता है और वो गिर जाता है, ठीक है, दैट इज़ आल्सो हाइपोटेंशन। तो उसको बोला जाता है कि पहले वो आराम से बैठने की पोजीशन में आए और उसके बाद अपने हैंड्स को रब करे और फिर जो है वो खड़ा हो, तो जिसकी वजह से बीपी उसका थोड़ा नॉर्मल हो जाता है, फिर वो गिरता नहीं है। दूसरा है डिजीनेस। डिजीनेस का मतलब जब बीपी हमारा बहुत ज़्यादा लो हो जाए सपोज, तो ब्रेन में भी हमारा सर्कुलेशन ब्लड का थोड़ा सा कम हो जाता है, जिसकी वजह से हमारे को नींद या डिजीनेस चक्कर टाइप से आते हैं। परसिस्टेंट ड्राई कफ, ये हमने पढ़ाई है कि स्मूथ मसल्स को कंस्ट्रिक्ट कर देते हैं ब्रोंकाई की, जिसकी वजह से हमारे को ड्राई कफ ज़्यादा हो जाती है। ओके, हाइपरकैलेमिया, इसको हमने वहाँ पे रह गया था। हाइपरकैलेमिया क्या होता है, जब हमारी बॉडी में सोडियम की रीअब्जॉर्प्शन हो रही थी बट उसने इनहिबिट कर दिया रीअब्जॉर्प्शन को और उसने सोडियम को बाहर निकाल दिया, बट वहाँ पे क्या होगा, पोटाशियम की जो है एक्यूमुलेशन हो जाएगी, मीन्स पोटाशियम बाहर नहीं निकलेगा, ओनली सोडियम बाहर जाएगा, पोटाशियम की रिटेंशन हो जाएगी, तो जिसकी वजह से कैल जो हमारा पोटाशियम है वो ज़्यादा हो जाता है बॉडी में, जिसको हम बोलते हैं हाइपरकैलेमिया। तो हाइपरकैलेमिया वहाँ पे चांसेस हो जाते हैं ज़्यादा के, मीन्स पोटाशियम जो है हमारा वहाँ पे रिटेंशन होना शुरू कर देता है क्योंकि सोडियम बाहर निकल जाता है। उसके अलावा कुछ साइड इफ़ेक्ट्स कम लेस होते हैं, जैसे स्वेलिंग ऑफ लिप्स, मीन्स होठ जो होते हैं वो स्वेलिंग हो जाते हैं, आई टंग्स जिसको हम एंजियोडीमा बोलते हैं। होता क्या है वहाँ पे भी वो ब्लड सप्लाई है वो कम हो जाती है, मीन्स वहाँ पे बीपी लो था जैसे, तो वैसो डायलेट हो गई। जब वेसल्स डायलेट हो जाती हैं तो इसमें ब्लड का वॉल्यूम जो सप्लाई होती है वो धीरे हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे वहाँ एंजियोडीमा फ्लूइड का इकट्ठा हो जाते हैं, स्वेलिंग हो जाती हैं। तो ये हमारे लेस साइड इफेक्ट है, मीन्स कम कम ईजिली नहीं देखने को मिलते। और इसके अलावा डिक्लाइन किडनी फंक्शन, देखो किडनी फंक्शन डिक्लाइन का मीन्स क्या होता है कि हमने ऑलरेडी उसको फंक्शन को बढ़ा दिया है, किसके किडनी के फंक्शन को बढ़ा दिया है। कैसे किडनी के फंक्शन को बढ़ाया है कि उसके फटाफट उसको एक्सक्रीट आउट करो, उसको नेचुरल प्रोसेस को बजाय हमने एक आर्टिफिशियल प्रोसेस वहाँ पे लगा दिया था कि उसके फंक्शन को हम बढ़ा देते हैं, तो डिक्लाइन करता है किडनी के फंक्शन को लॉन्ग टर्म में। ओके, नेक्स्ट है कॉन्ट्रा इंडिकेशन, जो कि होता है कि प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग मदर के लिए थोड़ा सेफ नहीं है, इसकी अभी स्टडी नहीं है। इसके अलावा जिसको ऑलरेडी एंजियोडीमा होता है या जिसको एलर्जी हो उससे ACE Inhibitor से, वो नहीं देते हैं। और certain type of kidney disease, क्योंकि अगर किडनी की प्रॉब्लम ऑलरेडी उस पेशेंट को है तो उसकी फिल्ट्रेशन में, रीअब्जॉर्प्शन में प्रॉब्लम आएगी, तो ड्रग जो है प्रॉपर काम नहीं करेगी और उसकी किडनी को ही, सिस्टम को ही ऑलरेडी डिस्टर्ब है, उसको और डिस्टर्ब करेगी। और लास्ट है कि जो ऑलरेडी कोई पेशेंट अगर हाइपरटेंसिव ड्रग ले रहा है, एंटी हाइपरटेंसिव या डायूरेटिक्स, सपोज जैसे उसने पोटाशियम डायूरेटिक ही ले रखा है, तो क्या होगा, हमने पोटाशियम पहले ही इतना बॉडी में रिटेंशन कर चुके होंगे ACE Inhibitor की वजह से, तो जिसकी वजह से और ज़्यादा पोटाशियम वो पहले से ले रहा है डायूरेटिक, स्पेयरिंग डायूरेटिक, और पोटाशियम इकट्ठा हो जाएगा, तो बॉडी में बहुत ज़्यादा एक्सेस ऑफ हाइपरकैलेमिया हो जाएगा। तो हमने ये ध्यान रखना है कि उसने ऑलरेडी पहले कोई डायूरेटिक ले तो नहीं रहा, वो भी खासकर कौन सा, पोटाशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक, तो बिल्कुल नहीं देनी है। और कोई डायूरेटिक एंटी हाइपरटेंसिव ले रहा है तो इसको ये भी देंगे तो और ज़्यादा बीपी लो होने के चांसेस होते हैं। तो ये सब चीज़ देख के ही इनको देनी है, दैट इज़ कॉन्ट्राइंडिकेशन। तो ये हमारी वीडियो थी ACE inhibitors पे, RAAS पे, ठीक है। I think आपको समझ लग गई होगी। और कोई आपके कमेंट हो तो ज़रूर आप इसमें कमेंट कर सकते हो वीडियो के रिगार्डिंग। थैंक यू दोस्तों।